Dear friends, welcome to Dadi Maa Ki Bagiya. Friends, आज मैं आपको अपनी बगिया के सैर कराऊँगी। ये देखिए मेरे चुकंदर, और ये सर्दी में बहुत अच्छे होते हैं और बहुत अच्छे चल रहे हैं। तो चुकंदर का एक नहीं, मैंने दो ग्रो बैग में भर के लगाया है और ये देखिए कितने अच्छे से चुकंदर चल रहे हैं। ये काफ़ी बड़ा बैग है, ग्रो बैग चौबीस बाई चौबीस का। इसमें मैंने पूरा वही रिच मिट्टी बना के इसमें लगाया और ये काफ़ी अच्छे ग्रोथ पे रहा है। तो आप भी चुकंदर लगा सकते हो, अभी भी लगाने का समय है। और ये देखिए सरसों, इधर धनिया, सरसों सरसों, और ये एक देखिए कैबेज बाहर का है, चाइना का है। तो ये भी कैबेज मैंने लगाया क्योंकि हमारी पोती को चाउमीन में ये बहुत अच्छा लगता है, पता नहीं क्या क्या बनाती है। तो उसने कहा ये कैबेज लगाई है, तो ये भी लगा हुआ है। इधर चलिए, ये देखिए बाक बाकला एक दो, और अब ये इसमें ग्रो हो रहा है, ये भी बाकला लगा रखा है। और फिर इसके बाद में ये देखिए बैंगन का पूरा ग्रो बैग, ग्रो बैग क्या इसको एक तरह से बेड ही बोलूँ। और इसके बाद में ये टमाटर, इधर इस क्यारी में बाकला है। और ये देखिए बाकला के साथ में इसी क्यारी में मैंने एक सहजन की डाल लगा दी थी और वो जाकर इतना विशाल वृक्ष बन गया और ऊपर इतनी सहजन की फली लगी हुई है, वो शायद हम ऊंचाई में है तो आपको नज़र नहीं आएंगी। इसके बाद एक ग्रो बैग में मैंने गन्ना लगाए थे, ये भी देखिए अच्छे चल रहे हैं और इनकी हार्वेस्टिंग का टाइम आ गया है। मैं इनको किसी दिन का हार्वेस्ट करूँगी और फिर नीचे से गन्ना आ जाएगा। तो इस तरह से आप अपने गार्डन में छत पर गन्ने भी लगा सकते हो। ऐसी कोई चीज़ नहीं जिसको आप ऊपर लगा नहीं सकते। बस इतना ध्यान रखना कि जो भी लगाओ रिच मिट्टी में लगाओ, उसमें सूखे पत्ते, गोबर, गाय का गोबर, खाद और जो आप किचन वेस्ट बनाते हो, कुछ ना कर सको तो किचन वेस्ट तो आप डालते रहो। और ये देखिए इधर हरा साग मेथी, ये देखिए पालक और ये साथ में धनिया। इसके बाद में ये है, मैंने यहाँ पर ब्रोकली पूरी क्यारी लगाई है, कुछ बड़े प्लांट हैं कुछ छोटे हैं और साइड में ये मैंने सरसों बो दी है। तो अभी इसका जर्मिनेशन अच्छे से हो रहा है। जहाँ भी जगह मिले आपको डाल दो, क्योंकि ये जब तक बड़े प्लांट होंगे ब्रोकली के तब तक आपको ये खाने के लिए मिल जाएगी और इसको निकाल लेना। तो इस तरह से ये, ये देखिए ये भी बाकला है, क्योंकि बड़े मेरा परिवार आठ नौ लोगों का है, बच-, बेटा बेटी बहू पोता पोती, तो हम मुझे मैं जो भी चीज़ लगाती हूँ कम से कम चार पांच गमला लगाती, जिससे एक बार खाने को मिले। ये नहीं कि देखा है फसल हो रही है और खाने को ना मिले। और इधर से देखिए ये टमाटर का प्लांट, ये देखिए ये देखिए टमाटर के प्लांट और टमाटर बहुत अच्छे से आए हुए हैं। जितना भी इनकी दिखाऊँ उतना कम है। देखिए टमाटरों, ये टमाटर ही टमाटर चारों तरफ़ है। इसके बाद में आपको ये दिखा रहे हैं, ये हमारे किचन वेस्ट बन रहा है, उस पर थोड़ी सी मिट्टी डाल के मैंने आलू लगाया। देखिए कैसा होता है। अभी तो निकला है, जब इसकी खुदाई करेंगे तब इसकी अपडेट आपको ज़रूर देंगे, जब हार्वेस्टिंग होगी। ये देखिए, एक मैंने भी ये देखा है कि देखें क्या हो सकता है ये ये किचन वेस्ट के ड्रम में अगर हम मिट्टी डाल के कोई चीज़ लगाएँ तो कैसे उगेगी, कैसा होगा। ये मेरा भी तजुर्बा है नया नया। अभी तक हम सरसों वरसों लगाते तो बहुत अच्छी हो जाती थी मेथी सरसों। इस बार मैंने सोचा क्यों ना आलू लगाऊँ, आलू को नीचे से खाद मिलेगी, जो किचन वेस्ट बन रही ऊपर से मिट्टी का प्रभाव होगा तो शायद आलू ज़्यादा अच्छे बैठे। तो देखिए कि ये हमारे छत का दूसरा कॉर्नर। अब मैं आप मेन कॉर्नर में चल रही हूँ आपके साथ में। ये देखिए, इधर मैंने ये पूरा टमाटर ही टमाटर लगा रखा है और ये सब मिर्ची के प्लांट है और मिर्ची बहुत अच्छे से आ रही है। अभी तो छोटी छोटी है। ये देखिए ये देखिए ये देखिए सभी में मिर्ची लगी हुई है। ये छोटी सी है लेकिन अभी नज़र नहीं आ रही। और इस इधर एक ये मिर्ची का प्लांट है, ये भी पूरी तरह से फूला हुआ है। और ये टमाटर देखिए यहाँ पर लगे हुए हैं। तो आज आपको पूरा मैं बगिया की अपडेट दे रही हूँ। इसमें टमाटर ही टमाटर हैं। तो ये करना इधर मैंने ये लगा रखा है फिर गोभी, क्योंकि गोभी मेरा एक बार का बिल्कुल तैयार हो गया था, मैंने पूरा हार्वेस्ट कर लिया। अब ये दोबारा फिर गोभी लगा दिया और ये भी मुझे अच्छे से चल रहा है, अच्छा खिलाएगा। और ये टमाटर देखिए, चलिए इधर फिर चलते हैं। इधर ब्रोकली का हमारा पौधा, ये देखिए ब्रोकली, और इसमें ये लग भी रही है ब्रोकली, छोटी सी लगी हुई है। ये देखिए ब्रोकली लगना शुरू हो गई। ये ब्रोकली का पेड़ है। इधर गोभी लग, ये दूसरे टाइम का गोभी लगना शुरू हो गया है। और ये हमारा है पत्ता गोभी, ये भी अच्छे से चल रहा है। देखो पत्ता गोभी बनने लगा। और ये मैंने नया फिर गोभी लगा दिया है, ये सारा नया गोभी लगा हुआ है। इसके बाद फिर टमाटर में आ जाते हैं हम। ये देखिए टमाटर, ये टमाटर ही टमाटर। और इनका आप थोड़ा सा देखिए टमाटर किस तरह से ऊपर तक लगा हुआ है। ये ये पूरा मेरा टमाटर का कॉर्नर है। ये देखिए, ये देखिए किस तरह से टमाटर भरा हुआ है। ये टमाटर चल रहा है और इसमें एक बीच में पत्ता गोभी रखा है, ये भी अच्छा से बन रहा है। और देखिए इधर टमाटर का पेड़ है।
शायद पूरी बगिया तो नहीं दिखा पाएँगे क्योंकि पूरी बगिया में तो बहुत लंबी हमारी बगिया है। और ये देखिए इस तरह से टमाटर इसमें फल रहा है। मैं लकड़ी पे लकड़ी पर लगाती जा रही हूँ और ये बढ़ता जा रहा है और इस तरह से टमाटर पूरा लगा हुआ है। इधर भी टमाटर का प्लांट है, ये देखिए, इसमें भी टमाटर लगे हुए हैं, ये भी टमाटर का प्लांट है, ये पूरा कॉर्नर टमाटर का है। इधर फिर इसके बाद में मैंने फिर आलू लगाना शुरू कर दिया। ये आलू है, इसमें भी आलू निकल रहा है, ये भी आलू है और बीच में ये मूली का टब है। चलिए फिर उस कॉर्नर में चलते हैं। अब यहाँ से मेरी शुरू हो जाती जुगनी। ये देखिए जुगनी फूल पर आ रही है, ये जुगनी का प्लांट है। इसके बाद में ये जुगनी का प्लांट है, इसमें भी छोटे छोटे फूल से आने लगे हैं। बीच बीच में ये टमाटर के कुछ कुछ प्लांट लगे हुए हैं। ये क्यारी मेरी ब्रोकली की फिर आ गई है और इधर पत्ता गोभी लगा हुआ है छोटा छोटा अभी लगाया पत्ता गोभी है। ये ब्रोकली फूल पर आ गई है, ये सारी ब्रोकली लगी हुई है। और ये देखिए, ये जुगनी, इसके उन जुगनी के बाद में ये भी मैंने प्लांट लगाए कि चलो अभी टाइम है लगा दें, ज़्यादा निकलेंगी। तो चार बैग हमने जुगनी लगाए हैं, एक ये भी जुगनी देखो छोटा सा प्लांट निकल रहा है और ये पत्ता गोभी। इसके बाद में ये गोभी फिर लगा दिया और ये क्यारी मेरी फिर से दोबारा से हमने गोभी लगाई है, पूरी क्यारी गोभी का है। ये देखिए, ये पत्ता गोभी है। इसके बाद में ये पूरा कॉर्नर हमारा भरा पड़ा है, ये कभी फिर दिखाएँगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, शायद आप लोग ना उतना देखें। ये देखिए, ये पूरा मेरा कॉर्नर भरा पड़ा है। और ये टमाटर इस कॉर्नर में भी फिर मैंने आके तीन गमले का टमाटर लगाए और ये बहुत अच्छे टमाटर चल रहे हैं। मैं आपको कैसे दिखाऊं, ये देखिए टमाटर ही टमाटर लगा हुआ है। तो इस तरह से ये मेरा वही सदाबहार अंजीर का पेड़ पूरा फलों से लदा पड़ा है और इसके आसपास मैंने नेट बाँध दिया क्योंकि गिलहरी रोजाना दो चार अंजीर खराब कर जाती थी और अंजीर इतना बढ़िया और बड़ा लगा हुआ है कि आपको जिधर से भी दिखाएँ, देखो अंजीर की डाल बिल्कुल लदी पड़ी हुई है। तो ये अंजीर का पेड़ है। फिर इसके बाद ये पपीता मैंने इस क्यारी में लगा रखा है, कई पपीता लगाए शायद हो जाए। और इसके बाद में ये फिर मैंने जुगनी थोड़ी सी लगा रखी है और उसका कॉर्नर में हरा साग है, मेथी, पालक और ये हार्वेस्टिंग के लिए देखिए मूली खड़ी हुई है। ये मूली, ये भी मूली हार्वेस्टिंग के लिए खड़ी हुई है, तो ये मूली लगा रखी है। और वो अब सेकंड टाइम दूसरे पार्ट में मैं आपको और गार्डन दिखाएँगे क्योंकि अभी तो मेरा गार्डन बहुत लंबा चौड़ा है, आधा चीज़ दिखा पाए मैंने। तो चलिए बस यहीं पर आप आज थोड़े सी यहाँ बारिश हो रही, बूंदाबांदी हो रही तो मौसम अच्छा था। मैंने कहा चलिए आज हम यहाँ पर वीडियो बनाएँ। और ये कॉर्नर मेरा बैंगन का है। कल ही मैंने बैंगन को हार्वेस्ट किया और फिर भी छोटे छोटे बैंगन इस तरह से देखो फिर लगना शुरू हो गए। तो ये कॉर्नर पूरा मेरा बैंगन का है। तो कैसा लगा हमारा गार्डन और मेरे गार्डन की सब्ज़ियाँ अगर अच्छी लगी हों तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर ज़रूर कर देना। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए। धन्यवाद।